तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है ठीक ही होंगे। दोस्तों, इस फिल्म का नाम है Avatar 2 The Way of Water. दोस्तों, ये हाल ही में 2022 में रिलीज हुई है और इसकी आईएमडीबी पे रेटिंग है 8.5 आउट ऑफ 10। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि जेक और नेटेरी ने पेंडोरा के लोगों को बचाने के लिए धरती से आए हुए लोगों के साथ फाइट करी। उन लोगों को हराकर उनको वापस धरती पे जाने के लिए मजबूर किया था और वो लोग जो पेंडोरा का भला चाहते थे, उनके साथ रहना चाहते थे, वो उन्हीं के साथ रहने लगे। अब जेक को उसके दोस्त डॉक्टर ग्रेस से एक अवतार के रूप से पैदा हुई लड़की भी मिलती है और उसका नाम ये केटी रख देता है। उसके बाद वो अपने पहले बेटे का नाम नेटेम रख देता है। वहाँ पे सारे लोगों का मानना होता है कि हमारी जिंदगी यहाँ की देवी का है और उस देवी के लिए हम सारे समर्पित है। आगे हमें दिखाया जाता है कि जेक नेटेरी के साथ अपनी खुशी से लाइफ बिता रहा था और उसके साथ साथ उसके चार बच्चे भी होते हैं। वहाँ पे रहने वाले लोगों को कर्नल का बेटा मिल जाता है, जबकि कर्नल को मार दिया है इसलिए वो लोग उसके बच्चे को संभालने लगे थे और उन लोगों ने उसका नाम स्पाइडर रखा था। स्पाइडर भी जेक के बच्चों के साथ खेलने कूदने लगा था और उन लोगों को ही अपनी फैमिली मानता था। लेकिन नेटेरी को उससे बहुत डर लगता था क्योंकि वो इंसान का बेटा है, इसलिए उसे वो अभी भी एलियन ही लगने लगता है जो कभी भी उन पे हमला कर सकता है। जेक अपने बच्चे को तीर चलाना, मछली पकड़ना और लड़ने की कला सिखा देता है। अब यहाँ के सारे लोग, बड़े छोटे सारे बच्चे बहुत ज्यादा खुश थे और सब लोग एकजुट मिलकर रहने लगे थे। लेकिन एक दिन जेक को आसमान में एक बहुत बड़ा तारा दिखाई देता है। जैसे वो नीचे आ रहा होता है, धीरे धीरे वो बहुत बड़ा होने लगता है। वहाँ पे जेक को पता चलता है कि धरती के कुछ लोग वहाँ पे आए हुए हैं और ये वही लोग होते हैं जो अवतार फर्स्ट में आए होते हैं। पिछली बार जो ये लोग हार गए थे, उसी वजह से ये सब लोग पूरी तैयारी में बहुत सारे हथियार लेके आते हैं। जैसे वो लोग उस प्लेनेट पे लैंड करते हैं, तब उनकी शिप से निकलने वाली आग से वो सारे जंगल को जला देती है। वो सारे लोग उस बड़े बड़े रोबोट में बैठकर बाहर निकल आते हैं। उनके साथ साथ बहुत सारी मशीनें बाहर निकल आती है और वो बाहर निकल कर सारे जंगल को साफ करने लगती है। आगे हमें दिखाया जाता है कि उनकी शिप के अंदर और एक अवतार को पैदा किया जाता है और दोस्तों ये दूसरा कोई नहीं, वही मरा हुआ कर्नल है। ये वही कर्नल है जिसे नटेरी ने अपने तीर से मार दिया था। जैसे वो अवतार नींद से उठ जाता है तो वो अपने आसपास के लोगों को मारने लगता है। वो वहाँ पे बेकाबू होने लगता है, लेकिन उसके साथ के साथीदार उसे कंट्रोल करते हैं और उसे बताने लगते हैं कि आप हमारे कर्नल हैं, जब आप मर गए थे तब हमने आपको अवतार के रूप में बनाकर फिर से जिंदा किया। वो कहता है दिखने में आप उनकी तरह दिखोगे, लेकिन आपकी उस चिप की मदद से आपकी सारी यादें आपके दिमाग में डाल दी गई है। अब उसका एक ही मकसद था, उसे जेक को पकड़ना था, क्योंकि वो हमेशा उनके काम को बिगाड़ता था। आगे हमें दिखाया जाता है जेक अपने सारे लोगों को लेकर उस भरी हुई ट्रेन पर अटैक करता है। उनके सारे हथियार को और खाने को वो चुरा लेता है। वहाँ पे हम लोग उसके दोनों बेटों को देखते हैं। वो दोनों बेटे अपने पिता की तरह बहादुरी का काम करना चाहते हैं। जेक ने उन दोनों को आने के लिए मना किया था, फिर भी वो चोरी छुपे आते हैं। लेकिन उसी समय इंसानों का हवाई हेलीकॉप्टर उन पे हमला करता है और उस दौरान उसका बेटा घायल हो जाता है।
जेक उसे उठाकर अपने घर लेकर आता है, लेकिन वो मरते मरते बच जाता है। वहाँ पे जेक अपने दोनों बच्चों को गुस्सा करता है। वो कहता है कि मैंने तुम्हें आने के लिए मना किया था, फिर भी तुम लोग आए, आगे से ऐसा कभी मत करना। दोस्तों, ये सारे अवतार जैसे दिखने वाले लोगों को नावी कहते हैं। अब ये सारे नावी पहाड़ के उस गुफा में रहने लगते हैं, क्योंकि इंसानों ने उनके सारे घर को तबाह किया था और पहाड़ की गुफा में रहने की जगह किसी को पता नहीं होती है। इधर हमें दिखाया जाता है कि कर्नल और उसके बाकी के साथी उस प्लानिट पे आए होते हैं। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि कर्नल की लीडर उसे बता रही होती है। वो कहते हैं कि जेक हमारे हर काम में टांग अड़ा रहा है। अगर पेंडोरा में हमारे लोगों को रहने के लिए जगह बनानी है तो हमें जेक को रोकना ही पड़ेगा। और इसीलिए वो कहते हैं कि उसकी आर्मी वो बहुत दिनों से उसे ढूंढ रही है, लेकिन उन पहाड़ों की वजह से वो उसे ढूंढ नहीं पाई। लीडर कर्नल से कहती है कि तुम्हें इस एरिया का अच्छी तरीके से पता है, इसलिए तुम उसे बहुत जल्दी पकड़ सकते हो। एक दिन कर्नल अपने बाकी के साथियों के साथ उसी जगह पे चला जाता है जहाँ पे पिछली बार कर्नल की और उस नावी लोगों के साथ फाइट हुई थी। वहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जैक के बच्चे और उसके साथ साथ कुछ बच्चे भी वहाँ पे खेलने के लिए आए होते हैं। वहाँ पे जैक के बच्चे उन आने वाले लोगों को देख लेते हैं और यही बात वो अपने पिता को जल्दी बता देते हैं। जैक उन बच्चों को कहता है कि वहाँ पे कोई भी हरकत ना करे और वहाँ से चुपचाप निकल जाए। जैसे वो सारे बच्चे वहाँ से निकल जा रहे होते हैं, उसी समय कर्नल के सारे लोग वहाँ पे आ जाते हैं और उनको पकड़कर उनको बंदी बना लेते हैं। उसके साथ साथ कर्नल उस लड़के को भी देखता है जो इंसानों की तरह दिख रहा होता है और कर्नल उन सारे बच्चों को कैदी बनाकर वहाँ से लेके जा रहा होता है। तब तक यहाँ पर जेक और नेटेरी पहुंच जाते हैं और वो चुपके से उन लोगों पर हमला करना शुरू कर देते हैं और धीरे धीरे उन सारे बच्चों को उनके हाथ से छुड़ा लेते हैं। लेकिन कर्नल उस लड़के को पकड़ लेता है और उसे अपने साथ लेकर जाता है। यहाँ पे जेक नेटेरी से बात करने लगता है। वो कहता है कि स्पाइडर अभी पकड़ा गया है और कभी ना कभी वो उसे बता ही देगा कि यहाँ पे हम सारे लोग रहते हैं और इसके बाद कर्नल अपने सारे लोगों को यहाँ पे लेके आएगा और हम पर हमला करेगा और इस वजह से उनके बाकी सारे लोग भी मारे जा सकते हैं। इसलिए वो कहता है कि हमें यहाँ से निकलना ही होगा। इधर हमें दिखाया जाता है कर्नल की जो लीडर है वो स्पाइडर को पकड़कर उसे टॉर्चर कर करके उससे जेक जहाँ भी रहता है वहाँ की लोकेशन मांग रहे होते हैं, लेकिन स्पाइडर किसी भी हालत में उनके सामने मुंह खोलने के लिए राजी नहीं था। उसी समय कर्नल वहाँ पे रोक देता है। वो कहता है कि एक इंसान का बच्चा है, उसके साथ इंसान की तरह पेश आना होगा। कर्नल स्पाइडर के साथ बात करने लगता है। वो उसे समझाता है कि मैं ही तुम्हारा पिता हूँ और उसे कहता है कि उन सारे लोगों को बाहर निकालने में मैं तुम्हारी मदद करूंगा। और इसी लालच में जेक का लोकेशन बताने के लिए स्पाइडर राजी हो जाता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जेक अपने कबीले का राजा किसी और को बनाकर वहाँ से निकल जा रहा होता है। वो अपनी जगह को छोड़कर बहुत लंबी जगह जाने लगता है जहाँ पे वो लोग उसे ढूंढ ना पाए और बहुत सारे टापू को पार करके एक ऐसे जगह पे रुक जाता है। वहाँ पे जैक को पता चलता है कि यहाँ के सारे नावी लोग पानी और जमीन में रहना जानते हैं। वहाँ के सारे नावी लोग उनके आसपास आ जाते हैं और जैक के फैमिली को घूर रहे होते हैं।
उनमें से जेक की फैमिली बहुत ज्यादा नीले रंग की दिख रही होती है और यहाँ के सारे नावी लोग फीके रंग के दिखाई देते हैं और थोड़ी देर में उनका मुखिया वहाँ पे आ जाता है। जेक कहता है कि हम लोग बहुत दूर से आए हुए हैं, इसलिए हमें यहाँ पे रहने के लिए थोड़ी सी जगह दे दे। लेकिन उनका मुखिया कहता है कि हम सारे लोग यहाँ पे पानी में रहने वाले लोग हैं और तुम लोग पानी में रहना जानते नहीं हो। लेकिन जेक उनसे रिक्वेस्ट करता है कि हम धीरे धीरे आपके तौर तरीके सीख जाएंगे, बस हमें सीखने में कुछ समय लग जाएगा। उनका मुखिया जेक की बातों पे मान जाता है और उन लोगों को वहाँ पे रहने के लिए जगह दे देता है और वो अपने बच्चों से कहता है कि उनको यहाँ पे रहने के तौर तरीके सिखाए। अब आगे हमें दिखाया जाता है कि उनके बच्चे जेक के बच्चों को पानी में रहने के तौर तरीके सिखा रहे होते हैं और साथ ही साथ उस पानी में रहने वाले क्रिएचर की सवारी सिखा देते हैं। शुरुआत में उन लोगों को तकलीफें होती तो है, लेकिन धीरे धीरे ये सब सीख जाते हैं। दूसरी ओर हमें दिखाया जाता है कि केटी पानी के अंदर बहुत आराम से रहने लगती है, वो बहुत जल्दी पानी के अंदर रहना सीख जाती है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जेक उनके मुखिया के साथ पानी में रहने वाले क्रिएचर के साथ सवारी करना सीख रहा होता है, लेकिन उसे भी बहुत ज्यादा तकलीफें होने लगती है, लेकिन धीरे धीरे वो भी सीख जाता है। इधर हमें दिखाया जाता है कि कर्नल एक इकरान को चुनने के लिए आया होता है, क्योंकि वो धीरे धीरे नावी की तरह रहने की और उनकी तरह सोचने की कोशिश करने लगता है। यहाँ पे कर्नल अपनी बालों की चोटी को इकरान के पूंछ में डाल देता है और उसे अपना लेता है और उसकी सवारी करने लगता है। इधर हमें दिखाया जाता है जेक का बेटा उस पानी के क्रिएचर के साथ तैरने की और उसके साथ सवारी करने की प्रैक्टिस कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पे मुखिया का बेटा उनके बच्चों के साथ केटी की हरकतों पे उसकी मजाक उड़ाने लगता है और इसी वजह से केटी का भाई नेटिम रॉक के साथ फाइट करता है और उसे मारता है, जिसके बाद जेक नेटिम से कहता है कि हमें यहाँ पे रहना है, उनके साथ झगड़ा नहीं करना, उनके साथ दोस्ती बनाए रखना है, इसलिए इससे आगे याद रहे किसी के साथ झगड़ा मत करना। और उसे समझाने लगता है कि जाकर मुखिया के बेटे से माफी मांग लो। इधर हमें दिखाया जाता है कि जेक का बेटा मुखिया के बेटे से माफी मांगता है और उसके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है, जिस पर मुखिया का बेटा मान जाता है, लेकिन उसके दिमाग में कुछ अलग ही चल रहा होता है। मुखिया का बेटा एक प्लान करता है और उसे एक जगह पे लेकर जाता है और उसे कहता है कि हम लोग यहाँ पे शिकार करने आए हैं। वो कहता है कि हम लोग तुम्हें पानी में शिकार करना सिखाएंगे और जैसे ये लोग शिकार करना शुरू हो जाते हैं, मुखिया का बेटा उसे छोड़कर धीरे धीरे वहाँ से निकल जाता है और सारे लड़कों के साथ घर पे वापस लौट जाता है। जेक का बेटा वहाँ पे शिकार करना शुरू कर देता है। वो एक मछली को तीर से मारता है और थोड़ी देर में वहाँ पे आसपास देखने लगता है कि वहाँ पे कोई भी नहीं है, वो अकेला ही वहाँ पर रुका हुआ है। इसके बाद वो घर पे वापस जाने लगता है तो उसी वक्त एक बड़ी सी मछली आकर उस पर अटैक करने लगती है, लेकिन वो अपनी जान बचाते हुए वहाँ से भागने लगता है। फिर भी वो मछली उसे खाने की कोशिश करने लगती है। उस मछली को चकमा देकर एक कोने में छुप जाता है, लेकिन धीरे धीरे उसकी सांस खत्म होने लगती है, इसलिए उसे जल्द से जल्द ऊपर आना होता है। जैसे वो ऊपर आने लगता है वो मछली फिर से उस पर अटैक कर देती है, लेकिन उसी बीच एक बड़ी सी वेल आकर उस मछली को मार के खत्म कर देती है। वहाँ पे उसकी सांसें खत्म हो जाती है, इसलिए वो पानी के अंदर चला जा रहा होता है और वो पानी के अंदर धीरे धीरे डूबने लगता है। कुछ देर बाद उसकी आंखें खुल जाती है, तब वो अपने आप को उस वेल के ऊपर बैठा हुआ नजर आता है। वहाँ पे वो उस वेल का शुक्रिया करता है, उसे थैंक बोलने लगता है क्योंकि उसने उसकी जान बचाई। उसी दौरान उसे एक वेल के अंदर घुसी हुई हुक दिखाई देती है और वो जाके उस हुक को निकाल देता है।
जिस वजह से उस वेल को बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही होती है। इसके बाद थोड़ी देर में वो लोग अपना टाइम बिताते हैं और वो वेल उसके साथ दोस्ती कर लेती है। आगे हमें दिखाया जाता है कि वो वेल उसे बचाकर उस आइलैंड पे लेकर जाती है। यहाँ पे सारे लोग एक जगह पे इकट्ठा हो जाते हैं। वो लोग कहते हैं कि हम सब लोग तुम्हें ढूंढ रहे थे। यहाँ पे मुखिया को पता चलता है कि सारी गलतियाँ उसके बेटे की है और इसी वजह से वो अपने बेटे को सजा दे ही रहा होता है। उसी समय रॉक्स उसे कहता है कि सारी गलतियाँ मेरी है, उसकी कोई गलती नहीं है। तब उस मुखिया के बेटे को पता चलता है कि सारे लोग अच्छे हैं। उसके बाद मुखिया का बेटा रॉक्स और उसके बहन भाई के साथ दोस्ती कर लेता है। आगे ये सब लोग बातें कर रहे होते हैं। वहाँ पे रॉक्स उसे बताता है कि उसकी जान एक वेल ने बचाई और उसके ऊपर का फिन कटा हुआ था। मुखिया की बेटी को ये सब बातें सुनकर पता चल जाता है और उसे बताती है कि उसे टुकुन बोला जाता है, लेकिन वो कहती है कि जिसे तुमने देखा वो सबसे अलग है, वो बहुत बड़ा है और उसका नाम पायाकन है, जिसे सबसे अलग रहने के लिए कहा क्योंकि लोग सब कहते थे कि वो एक हत्यारा है। उसने एक हादसे में सारे नावी को मार दिया था, इसलिए उसे अलग रहने के लिए कहा है। लेकिन रॉक्स ये सारी बातों को मान नहीं रहा था क्योंकि उसने उसकी जान बचाई थी, इसलिए वो उनकी किसी भी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था। इसके बाद रॉक फिर से समुद्र में चला जाता है और उस पाइकन से मिलता है, उसके साथ बातें करने लगता है और उसे कहता है कि तुम्हें सबसे अलग क्यों किया। इधर हमें दिखाया जाता है कि कर्नल अपने साथियों के साथ जेक जिस आइलैंड पे रहता है उसे ढूंढने लगता है, लेकिन बहुत सारे आइलैंड ढूंढ ढूंढ कर एक आइलैंड पे चला जाता है। वहाँ पे अपने साथियों को उतार कर कर्नल उन सारे लोगों को टॉर्चर कर करके जेक के बारे में पूछ रहा होता है। वैसे भी वहाँ के लोगों को जेक के बारे में कुछ पता नहीं होता, इसलिए कर्नल उनके कुछ क्रिएचर को मारने लगता है। वहाँ पे उसका बेटा स्पाइडर उसे बता रहा होता है कि इन लोगों को छोड़ दो, इन लोगों को कुछ नहीं पता, ये लोग मछुआरे हैं। कर्नल उसकी बातें मान लेता है, लेकिन जाते जाते उनके रहने वाले पूरी जगह को जला कर जाता है। ऐसे ही करते करते कर्नल बहुत सारे आइलैंड पे चला जाता है और वहाँ के गाँव वालों को टॉर्चर कर करके वो उनसे जेक के बारे में पूछ रहा होता है, लेकिन उसे कोई पता नहीं चलता। एक दिन कर्नल को पता चलता है कि वहाँ पे रहने वाले बहुत बड़े मछलियाँ हैं जिन्हें वेल के नाम से जाने जाते हैं, इसलिए कर्नल उनके पानी में रहने वाले बड़े से टुकून का शिकार करने का प्लानिंग करते हैं ताकि उन लोगों को लगे कि ये बहुत ताकतवर है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि कर्नल उन सारे मॉन्स्टर कुछ ऐसे अल्ट्रासाउंड से हमला करता है जिसकी वजह से उन सारे मॉन्स्टर को तकलीफ होती है और वो बेहोश होने लगते हैं। इसी वजह से बहुत सारे मछलियाँ अपने बच्चों को लेकर समुन्द्र के अंदर चले जा रहे होते हैं। यहाँ पे कर्नल बहुत बड़े मॉन्स्टर को मारने में कामयाब हो जाता है और उसका बच्चा उसके आसपास घूमने लगता है। इस वजह से स्पाइडर को बहुत ज्यादा तकलीफ होने लगती है। वो सोचता है कि ये इंसान हमारे यहाँ पे रहने लायक नहीं है। कर्नल के लोग उस क्रिएचर को मार कर उसके मुंह के अंदर चले जाते हैं और उसके मुंह के ऊपर ड्रिल मशीन से एक होल करते हैं और उस होल के अंदर से पीले रंग का लिक्विड बाहर निकलता है। यहाँ पे हमें बताया जाता है कि उस लिक्विड को जो भी पी लेगा उस इंसान की उम्र और भी बढ़ जाएगी और इसी लिक्विड को जमा कर करके ये लोग मार्केट में बेचकर करोड़ों कमाना चाहते हैं। इधर रॉक स्पाइकन के साथ अपना बॉन्ड बना लेता है और उसके बारे में पता करता है कि उसे सबसे अलग क्यों किया। वहाँ पे उसे पता चलता है कि बहुत सारे हंटर्स ने उस पर हमला किया था उस फाइट में बहुत सारे टुकून और बहुत सारे नावी मारे गए और इसका जिम्मेदार उसे ही ठहरा दिया और इस वजह से उन सारे नाविक को लगता है कि उसी ने मारा है, इसलिए उसे इन सबसे अलग कर दिया गया। कर्नल उसका लिक्विड निकाल कर उसे मार कर वहाँ पे फेंक देता है। इसके बाद वो सारे नावी लोग उसे देखकर वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं क्योंकि ये सारे प्राणी, सारे क्रिएचर उनकी फैमिली ही होती है। इसके बाद सारे लोग जैक को भला बुरा कहने लगते हैं। वो कहते हैं कि तुम्हारी वजह से वो इंसान यहाँ पर आए और हमारे सारे क्रिएचर को, प्राणियों को मार रहे हैं। इसके बाद उनका मुखिया कहता है कि जो भी हुआ हम उसका मुकाबला करेंगे, हम सब मिलकर उन पे अटैक करेंगे। वहाँ पे जेक उनसे बताने की कोशिश करता है कि तुम सब लोग उन सारे इंसानों से जीत नहीं पाओगे, उनके पास बहुत सारे आधुनिक हथियार है और उसी वजह से वो हम सबको मार सकते हैं। यहाँ पे रॉक्स को उसके दोस्त पाइकन की चिंता होने लगी थी, इसलिए वो उसे मिलने के लिए चला जाता है। वहाँ पर उसके भाई बहन उसे जाने के लिए मना करते हैं, लेकिन फिर भी वो चला जाता है। लेकिन उसके पीछे पीछे उसके दोस्त भी उसके साथ चले जाते हैं। जब रॉक्स पाइकन के पास चला जाता है तब उसे पता चलता है कि उसे एक बहुत बड़ा तीर लगा हुआ है। वो सारे बच्चे उस तीर को निकालने की कोशिश करते हैं और उसी समय उनको पता चलता है कि बहुत सारे हंटर उनके पास आ रहे होते हैं। उसी समय रॉक्स अपने पिता को बताता है कि वो इंसानी लोग यहाँ पर हमला करने के लिए आए हुए हैं। वो सारी बातें अपने पिता जैक को बताता है। इसके बाद जैक उन सारे लोगों को लेकर उनके पास आने लगता है। इसके बाद सारे बच्चे उस मॉन्स्टर को लगा हुआ तीर निकालने में कामयाब हो जाते हैं और फिर वहाँ से वो लोग भागने लग जाते हैं। यहाँ पे रॉक्स का दोस्त बहुत बड़ा मॉन्स्टर होता है और वो साइज से बहुत बड़ा होने के कारण उसके अंदर से बहुत ज्यादा लिक्विड भी निकल सकता है, इसलिए कर्नल उस पर हमला करना शुरू कर देता है। यहाँ पर उसके मुखिया की बेटी मरने ही वाली थी, लेकिन थोड़ी देर में जैक का बेटा उसका हाथ पकड़कर उसे बचा लेता है। जैसे ये सारे बच्चे भाग ही रहे होते हैं, लेकिन अचानक से कर्नल के जाल में ये सारे बच्चे फंस जाते हैं। थोड़ी देर में जैक पहुंच जाता है और वो देखता है कि उनकी शिप पर उनके बच्चों को बांध के रखा हुआ है। वहाँ पे कर्नल अनाउंसमेंट करता है कि अगर तुम लोग अपने बच्चों को बचाना चाहते हो तो जैक को अकेले को यहाँ पे आना होगा। जैक वहाँ पे उन सारे लोगों की भलाई के लिए अकेले ही चला जाता है। जैसे जैक उनकी ओर चला जा रहा होता है तभी रॉक्स का दोस्त बहुत बड़ा पाइकन उनकी शिप पर हमला कर देता है और अपनी पूंछ से उन सारी शिप को तहस नहस करके उसे तोड़ देता है और इसी बहाने से उस मुखिया को भी हमला करने का मौका मिल जाता है। ये सारे लोग उस शिप पर हमला कर देते हैं। यहाँ पे इंसानों में और नावी लोगों में बहुत बड़ी फाइट होने लगती है। यहाँ पे बहुत सारे इंसान भी मरते हैं और नावी के कुछ लोग भी मरते हैं। जैक के बच्चे को छुड़ाने के बाद वो सारे बच्चे उस इंसानी बच्चे को भी ढूंढ लेते हैं और उसे भी अपने साथ लेकर जाते हैं। उसी दौरान जैक के एक बच्चे को गोली लग जाती है और उसकी माँ ये सब देखकर अपने आप पर काबू नहीं रख पाती, वो चिल्ला चिल्ला के रोने लगती है। वहाँ पे जैक के दो बच्चों को कर्नल ने पकड़ लिया होता है और इसी प्लान में कर्नल सोचता है कि इनको बचाने के लिए जैक जरूर आएगा और हम लोग उसे मार देंगे।
जब जैक के बेटे की मौत हो जाती है तब जैक और नेटेरी बहुत ज्यादा गुस्से में उनको मारने के लिए निकल जाते हैं। तब नेटेरी और जैक वहाँ पे चुपके से पहुंच जाते हैं। जैक उस शिप पे बहुत बड़ा धमाका कर देता है और बहुत सारे इंसान वहाँ पे मर जाते हैं। उस शिप पर नेटेरी भी पहुंच जाती है और वो इतनी गुस्से में होती है कि हर एक इंसान को अपने तीरों से खत्म कर रही होती है। यहाँ पे मौका देखकर कर्नल जैक के बेटे के गले पर चाकू रखकर उन सबको हथियार डालने के लिए कह देता है, लेकिन तभी नेटेरी चुपके से आकर कर्नल के बेटे स्पाइडर को पकड़ती, जबकि उसने अपना बेटा खोया है इसलिए वो आगे पीछे नहीं देखती, वो सीधा उसे मारने ही लगती है। तब कर्नल उसके बेटे को छोड़ देता है। वहाँ पे जैक और कर्नल के बीच में बहुत बड़ी फाइट होती है और उसके बाद जैक कर्नल के गले को दबाकर मार देता है। यहाँ पे वो शिप पूरी तरह से पानी के अंदर फंस रही होती है। जैक यहाँ पे बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उसकी भी सांसें रुक जाती है और वो भी वहाँ पे फंस जाता है। इधर नेटेरी भी अपनी छोटी बेटी के साथ अंदर फंसी हुई थी, उसे भी बाहर निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा था। तभी वहाँ पे उसकी बेटी केटी आ जाती है और उन लोगों को बचाकर वहाँ से निकाल लेती है। इसके बाद जैक को उसका बेटा उसे बचा लेता है और उसे पानी के बाहर निकाल लाता है। उसी समय स्पाइडर को कर्नल मिल जाता है और स्पाइडर भी कर्नल को बचाकर पानी के बाहर ले आता है। क्योंकि कर्नल ने स्पाइडर की एक बार जान बचाई थी, इसलिए स्पाइडर ने उसकी जान बचाकर उसे छोड़ देता है। कर्नल उसे कहता है कि मैं ही तुम्हारा पिता हूँ, तुम्हें मेरे साथ आना चाहिए, लेकिन स्पाइडर उसे छोड़कर अपनी फैमिली के पास फिर से चला जाता है। यहाँ पे फिल्म के लास्ट में जैक के बेटे को अपनी देवी एवा को सौंप देते हैं और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी खत्म हो जाती है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करना। तो मिलते हैं अगली फिल्म की कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।